Digital number system ये क्या है? तो हमें पता है कि एक computer है वो ना तो हिंदी समझ सकता है ना इंग्लिश समझ सकता है। तो कुछ एक ऐसा तरीका चाहिए होगा जिससे वो हमारी इनपुट्स को समझ पाए, जो भी हम उसको कहें वो उसको समझ पाए, प्रोसेस कर सके और आउटपुट दे सके। आउटपुट इस तरीके से दे जो हमें समझ में आ सके। तो इसके लिए एक तरीका ढूंढना होगा और यही तरीका हमें देता है Digital Number System. तो बेसिकली अभी हम चार बात चार सिस्टम्स की बात करेंगे, चार तरीके देखेंगे जिससे हम computer को अपनी बात समझा सकें, वो प्रोसेस कर सके और फिर आउटपुट दे सके। पहला हो गया डेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल सिस्टम। ये हम चार सिस्टम देखेंगे। सबसे पहले लेते हैं Decimal Number System. इसको बेस टेन सिस्टम भी कहते हैं। <coughs> Excuse me. Dec, deca, ten. तो डेक, डेका, टेन। टेन मतलब टेन सिंबल्स यूज करते हैं हम इसमें, जीरो वन से लेके पूरा नाइन तक यूज करते हैं हम। ये बेसिकली वही है जो हमने आज तक मैथ्स में हमने देखा भी है। मैथ्स में भी हम यही यूज करते हैं। इसके आगे हम वन जीरो लिख देंगे, मतलब नाइन के आगे वन जीरो। तो ये हो गया हमारा Decimal Number System. ये एक पोजिशनल वैल्यू सिस्टम है। इसका मतलब फॉर एग्जाम्पल मेरे पास सेवन ट्वेंटी नाइन है, ठीक है। अगर मैं इसका टू उठा के इधर रख दूं और सेवन इधर रख दूं तो आंसर टोटली चेंज हो जाएगा। तो ये मतलब पोजिशनल वैल्यू सिस्टम है। तो बेसिकली अब हमें एक ऐसा तरीका मिल चुका है जिससे अल्फाबेट्स, सिंबल्स जैसे रुपये का साइन हो गया और परसेंटेज, नंबर जैसे जीरो, हंड्रेड, इन्फिनिटी तक जो सा भी ले लो आप, उन सबको मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ on the basis of this. मतलब इसमें मैं zero one two three nine ऐसे करके मैं इनको यूज करके एक ऐसा कोड बना सकता हूँ जो सिस्टम अंडरस्टैंड कर सके, जो computer अंडरस्टैंड कर सके। उसकी बात करेंगे कि वो अंडरस्टैंड करता कैसे, पर पहले एक ही देखते हैं। तो मेरे पास सेवन ट्वेंटी नाइन है। सेवन ट्वेंटी नाइन में सेवन है हंड्रेड्स प्लेस पे, टू है टेंस प्लेस पे और नाइन है यूनिट्स प्लेस पे। ये हमने हमें पता ही है। तो इस पे जो सेवन है ये मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है, जबकि नाइन लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है। इसका क्या मतलब होता है?
मतलब अगर नाइन की जगह में जैसे सेवेंटी टू, नाइन की जगह मैं वन लिख देता हूँ तो सिर्फ एट का डिफरेंस आता है, ठीक है, ओरिजिनल वैल्यू से। पर अगर मैं सेवन ट्वेंटी नाइन में सेवन की जगह अगर मैं वन लिख देता हूँ तो वन ट्वेंटी नाइन हो जाता है, सिक्स हंड्रेड का डिफरेंस हो जाता है। तो कहने का मतलब ये कि ये लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है, ये मोस्ट सिग्निफिकेंट है, इसका सबसे ज्यादा सिग्निफिकेंस है, सबसे ज्यादा काम का डिजिट ये सेवन ही है, ठीक है। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे twenty five point one two, ये हंड्रेड्स प्लेस होगी, टू फाइव आ गया यूनिट्स प्लेस पे, वन आ गया टेंस प्लेस पे और टू आ गया हंड्रेड्स प्लेस पे। तो अगर मुझे इसको एक्सपेंड करना होगा, जैसे हमने एक छोटी क्लासेस में सीखा है एक्सपेंड कैसे करते हैं, तो ये हो जाएगा, हम इसको लिख सकते हैं ट्वेंटी मतलब टू इंटू टेन की पावर वन प्लस फाइव मतलब फाइव इंटू टेन की पावर जीरो, क्योंकि टेन की पावर जीरो वन ही होता है, तो फाइव इंटू वन फाइव, तो ट्वेंटी प्लस फाइव ट्वेंटी five ये हो गया। अब ये पॉइंट के आगे क्या है, वन इंटू टेन की पावर माइनस वन और टू के लिए टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है। तो बेसिकली एक ये फॉर्मूला है जिससे मैं किसी भी सिस्टम को डेसिमल सिस्टम में कन्वर्ट कर सकता हूँ। फॉर्मूला क्या है, ये sum of digit values into position values. Digit values क्या हुई, डिजिट वैल्यूज हो गई ये जितने भी डिजिट हैं डिजिट वैल्यूज हो गई, और पोजीशन वैल्यू ये टेन की पावर वन, टेन की पावर माइनस टू, टेन की पावर माइनस वन, टेन की पावर जीरो, ये सब होगी पोजिशनल वैल्यू। और ये सारे सिस्टम्स के लिए अलग होती हैं, वो हम देखेंगे कैसे। इसके लिए टेन इसलिए है क्योंकि ये टेन सिंबल्स को यूज करता है। अब बात करते हैं Binary Number System की। तो Binary Number System जैसे हम बाई इसमें देख ही रहे हैं, बाय बाय मतलब टू, तो ये दो ही सिंबल को अंडरस्टैंड करता है, एक तो जीरो और एक वन। तो Decimal Number System में क्या हो रहा था, वो करता था जीरो वन टू से पूरे नाइन तक अंडरस्टैंड करता था उनको। तो बेसिकली computer क्या समझ सकता है, क्या लैंग्वेज समझ सकता है, ये जीरो वन नाइन ये सब कैसे समझता है computer. तो एक्चुअली computer क्या करता है कि जब भी, भी उसको कोई इनपुट देते हैं वो उसके अकॉर्डिंग अपनी वोल्टेज हाई लो, मतलब जो इनपुट्स होते हैं हाई वोल्टेज लो वोल्टेज के तरीके से computer में फीड होते हैं। तो अगर मैं इतने सारे लूँ, मतलब अगर मैं टेन सिंबल्स लेता हूँ तो बहुत हाई वोल्टेज लो वोल्टेज चक्कर हो जाएगा, मुझे लिमिट्स रखनी पड़ेंगी, ये लो वोल्टेज यहाँ से यहाँ तक वन के लिए है, ये इतने के लिए है, ये इतने के लिए। तो ये सिस्टम की जगह क्या करूँ कि जिससे इजी हो जाए, तो उसके लिए आया बाइनरी सिस्टम। इसमें हम क्या करते हैं, ये हमारा जीरो और वन है, ठीक है। ये जीरो हो गया ऑफ के लिए, मतलब वोल्टेज जब ऑफ है, और वन होता है ऑन के लिए। तो ये सबसे इजी तरीका है और यही तरीका सबसे ज्यादा यूज होता है। ये भी एक पोजिशनल वैल्यू सिस्टम है। हम बाइनरी नंबर्स को कई बार बिट्स भी बोलते हैं।
अब जैसे कि हमने पहले देखा था कि अगर मेरे पास कोई नंबर है seven twenty nine point one six, तो इसको मैं क्या बोलता हूँ, ये बोलते हैं डेसिमल पॉइंट। पर जब मैं इनकी बात करता हूँ बाइनरी सिस्टम की, तो इसको बोलते हैं बाइनरी पॉइंट। फॉर एग्जाम्पल ये वाला हम एग्जाम्पल लेते हैं one zero one zero point zero one zero one, ठीक है। इसमें मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कौन सी होगी, बाइनरी नंबर कौन सा होगा मोस्ट सिग्निफिकेंट। तो इसमें अगर इसमें सबसे ज्यादा मोस्ट सिग्निफिकेंट होगा ये और सबसे लेस सिग्निफिकेंट होगा ये, क्योंकि अगर मैं ये चेंज कर देता हूँ तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा कि पॉइंट के बाद के वैल्यू, जबकि अगर मैं ये चेंज कर दूँ तो बहुत फर्क पड़ेगा। अब अगर मैं ये यूज करता हूँ जो हमने पहले देखा एनी नंबर का फॉर्मूला, मतलब जिससे हम किसी भी नंबर को डेसिमल नंबर पे कन्वर्ट कर सकते हैं, sum of digits value into position value. तो डिजिट वैल्यूज तो ये होगी जैसे मैंने पहले बताया था, पर अब पोजीशन वैल्यूज क्या होंगी, चेंज हो जाएगी। इस पे आ गई टू, पहले हम टेन ले रहे थे, टू इसलिए क्योंकि इसमें टू सिंबल्स ही होते हैं, तो टू लेंगे। अब इसमें ये जो ऊपर पावर्स होती हैं कैसे पता चलती हैं, तो जो ये है पॉइंट ही है, पॉइंट के इस तरफ जीरो से शुरू होंगी, जीरो वन टू थ्री, और जो इस तरफ है ये हो गई minus one minus two minus three minus four. और हम अगर वन जैसे डिजिट है इस पे टू का क्यूब इंटू कर दें, प्लस ऐसे करते रहें, इसको सॉल्व करें, तो हमें जो वैल्यू मिलेगी ये Decimal Number System में होगी। तो ये एक तरीका है जिससे हम Binary Number System की जो वैल्यू है उसको Decimal Number System में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं Octal Number System की। इसमें एट सिंबल्स होते हैं, जैसे कि नाम से पता चलता है ऑक्ट एट, जैसे ऑक्टोपस के आठ हाथ होते हैं तो ऑक्ट बोलते हैं हम ऑक्टोपस, वैसे ही Octal Number System आठ सिंबल हो गए zero one two three four five six seven तक। ये भी पोजीशन वैल्यू सिस्टम है। आ, ये लेते हैं, इसमें भी सेम केस है, वही वाला formula, any number sum of digits into position value. इसमें भी डिजिट्स ये हो गए और पोजीशन वैल्यू अब इसमें एट ले लेंगे क्योंकि एट होता है इसका सिंबल, ठीक है। तो एट क्यूब प्लस ये कर करके यहाँ पर माइनस आ जाएगा पॉइंट के बाद, यहाँ माइनस, और इसको सॉल्व करके ये वैल्यू आएगी और इसमें आ गई Decimal Number System में। इसमें जो ये पॉइंट है इसको बोलेंगे ऑक्टल पॉइंट। और अगर आप इन सब में एक कॉमन बात देखें तो वो कॉमन बात ये है कि यहाँ पर मैंने एट लिखा है, यहाँ टेन लिखा है, इसका क्या मतलब हुआ? तो बेसिकली ये एट डिनोट करता है कि Octal Number System में है वैल्यू, ये टेन डिनोट करता है कि ये Decimal Number System है। जहाँ टू लिख रहे हैं वो डिनोट करता है कि वो Binary Number System में है। तो इससे हमें पता चलता है कि वो कौन से सिस्टम में है।
अब बात करते हैं हमारे लास्ट सिस्टम की, Hexadecimal Number System. तो हेक्सा मतलब sixteen, hexadecimal number system sixteen. वैसे हेक्सा का मतलब सिक्स होता है, हेक्स सिक्स होता है, पर इधर डेसिमल भी लग गया तो डेसिमल टेन के लिए था तो सिक्स प्लस टेन सिक्सटीन। एक तरीका है मतलब इसको याद करने के, इसमें सिक्सटीन सिंबल्स होते हैं। क्या होगा, जीरो वन टू थ्री से सिक्सटीन तक जैसा अगर मैं लिखूंगा तो क्या होगा, जीरो से फिफ्टीन तक लिख दूंगा, zero one two three five six seven nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen. पर इसमें चेंज क्या आता है, क्योंकि ये डेसिमल लगा है तो डेसिमल मतलब जीरो से नाइन तक तो यही होगा जैसे होता है डेसिमल सिस्टम है, पर इसके आगे टेन के लिए मैं ए लिखूंगा, इलेवन के लिए बी, ट्वेल्व के लिए सी, थर्टीन के लिए डी, फोर्टीन के लिए ई और फिफ्टीन के लिए एफ। इसमें ये चेंज आता है। ये भी एक पोजीशन वैल्यू सिस्टम है। आ, इसका एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे three fifty six base sixteen, इसको बेस सिक्सटीन बोलेंगे। ये बताता है कि Hexadecimal Number System में है। तो इसका तरीका क्या है, वही फॉर्मूला एन नंबर वाला। तो इसमें क्या करेंगे, digit value into position value. Position के लिए अब इधर सिक्सटीन आ गया। सिक्सटीन क्यों आया, क्योंकि ये सिक्सटीन सिंबल्स होते हैं इसमें। तो सिक्सटीन पावर आ जाएगी, इस पे टू, इस पे जीरो आती है, इस पे वन, इस पे टू, तो इस पे सिक्सटीन की पावर टू। इसको सॉल्व करेंगे, ये आ गया। तो ये तरीका है, इससे हम सॉल्व कर सकते हैं हेक्साडेसिमल को Decimal Number System में। अब आगे आने वाली वीडियोस में पर्टिकुलरली इनकी बात करूंगा कि इनको कन्वर्जन कैसे होता है इनके बीच में। अभी बस मुझे ये क्लियर करना था कि ये चार सिस्टम्स होते क्या हैं, कितने सिंबल्स होते हैं और थोड़ा बहुत इनके बारे में कि ये कैसे कन्वर्ट हो सकते हैं। आगे मैं बात करूंगा कि इनके पर्टिकुलर इनके कन्वर्जन के बारे में ही।